Welcome to the channel of APLUSLAWACADEMY and आप सभी लोगों का A PLUS LAW ACADEMY के चैनल पे एक बार फिर से स्वागत है। और आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं Rajasthan Judicial Services के mains exam को लेके हमारे लिए सबसे बेस्ट प्लान जो है वो क्या हो सकता है। देखिए, जहां तक Rajasthan Judicial Services के mains exam की बात है, आपको एक चीज का खास ध्यान रखना है कि जब आप मेंस के एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो जैसे हमने लास्ट वीडियो में भी डिस्कस किया था कि जितने भी कैंडिडेट 61, 62 के आसपास हैं, इवन 63 से ऊपर है, वो लोग तो इवन ज़्यादा अच्छे से सिक्योर होके जो है वो तैयारी करेंगे ही। तो आप अपने मेंस की तैयारी जो है वो अब शुरू करने वाले हैं। नाउ द पॉइंट इज कि देखो, अब आप लोग सबसे बड़ी समस्या बच्चों को ये आती है कि अच्छा प्रीलिम्स तो हो गया, अब मेंस की तैयारी कैसे की जाए, क्योंकि लगभग आपके पास 50, 60, 65, 70 दिन के अंदर अंदर आपका जो है सारी ये प्रक्रिया जो है ये वाइंड अप होने की पॉसिबिलिटीज होती हैं। तो जैसे अभी आपका एग्जाम हुआ है, लगभग मान लीजिए 20-25 दिनों के अंदर आपका रिजल्ट आ जाएगा प्रीलिम्स का। प्रीलिम्स का रिजल्ट आने के बाद they will be giving you certain time period for the mains exam. तो जब मेंस के एग्जाम की आप प्रिपरेशन कर रहे हैं, so as you all people know कि अब यहाँ पे राजस्थान जुडिशरी में वी आर हैविंग 18-19 सब्जेक्ट्स, तो 18-19 सब्जेक्ट हैं, judgement writing, order writing, civil में और क्रिमिनल दोनों पेपर्स में आपसे पूछी जाएगी। सो अब ये तैयारी की कैसे जाए या एक पर्टिकुलर स्केड्यूल क्या होना चाहिए हमारी प्रिपरेशंस को लेके। तो देखिए, जहां तक, अ, प्रिपरेशन स्केड्यूल की बात है तो अब होता ऐसा है कि बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट्स होंगे जो पहले से Rajasthan Judicial Services के एग्जाम को, अ, टारगेट कर रहे हैं या जिन्होंने पहले भी मेंस लिखा है, तो आप लोग तो अपनी एक स्पेसिफिक स्ट्रेटेजी जो आपने बनाई थी या तो आप वो फॉलो कर लीजिए, या जो स्ट्रेटेजी आज हम इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस करने वाले हैं उसको आप एक बार फॉलो अप कर सकते हैं। ये जो स्ट्रेटेजी आज मैं आप लोगों के लिए लेके आया हूं ये बेसिकली एक ट्राइड एंड टेस्टेड चीज है। रीजन बीइंग कि जब हम लोग, अ, mains exam में बैठते हैं तो मैं अपना अगर आपको एक्सपीरियंस बताऊं तो मैंने खुद, अ, mains exam को जो है मेरिट के साथ क्वालिफाई भी किया है। हिमाचल जुडिशियल सर्विसेज 2017 में जो हमारा राज-, हिमाचल प्रदेश जुडिशियल सर्विसेज का एग्जाम हुआ था, so I had secured 7th rank in the merit in the mains paper. तो अब ये मेंस में ऐसी क्या चीज आपको करनी होती है जिससे आप जो है मेरिट सिक्योर करें, आपके नंबर बाकियों से ज्यादा आए, उसका क्या प्रैक्टिस प्रोसीजर रहेगा, उसके ऊपर आज हम बात करेंगे। देखिए, अब क्योंकि ये एक पूरा प्रोसेस है प्रिपरेशंस को लेके, तो आप जितने भी नए लोग हमारे इस वीडियो पे पहली बार आए हैं और इस वीडियो के माध्यम से हमारे साथ रूबरू हो रहे हैं, डिस्कशन हम, अ, जो हमें सुन रहे हैं, आप लोग इस, अ, आप लोगों के साथ जो भी डिस्कशन होगा उसको जरूर आप या तो कॉपी पे उतार लीजिए या फिर नंबर्स हमारे स्क्रीन पे आपको मिल जाएंगे या डिस्क्रिप्शन पे आपको मिल जाएंगे, वहां से आप जो है, अ, इस, अ, फाइल का पीडीएफ हमसे मांग सकते हैं जो हम यहाँ पे आपके साथ डिस्कस करने वाले हैं। चलिए बात करते हैं Rajasthan Judicial Services के mains exam को लेके क्या ऐसा मास्टर प्लान आप तैयार करें कि 55-60 दिन के अंदर आपकी जो है पूरी प्रिपरेशन अच्छे से हो जाए, सारे सब्जेक्ट्स आपके अच्छे से हो जाए, और इसी के साथ साथ बाकी कुछ एक टिप्स मैं वीडियो में आगे आपको देने वाला हूं।
तो चलिए बात करते हैं Rajasthan Judicial Services के mains exam को लेके क्या हमारा प्लान जो है वो बन सकता है या कैसे हम इस टाइम बाउंड मैनर में तैयारी कर सकते हैं। देखिए, राजस्थान जैसी स्टेट में आपको फिर भी 55-60 दिन मिलेंगे, लेकिन अगर आप दूसरी स्टेट्स की बात करें, सपोज आप हिमाचल की बात करते हैं या कुछ और स्टेट्स ऐसी हैं जो बहुत ही कम समय देती हैं, तो आपका एक ऐसा प्रोसेस क्या आप डेवलप कर सकते हैं जिसके माध्यम से आपकी तैयारी बहुत अच्छी हो। देखिए, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट आप लोगों के लिए एक चीज होने वाली है कि जैसे आप लोग सभी लोगों ने प्रीलिम्स जैसे अब अच्छे नंबर से स्कोर कर रहे हो, 65, 70, 75 तक भी बच्चों का स्कोर आ रहा है, तो आप लोगों का अब मेंटल प्रोसेस, मेंटल रिविजन्स जो हैं वो आप कैसे करते हैं, ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। मेंटल रिवीजन को कैसे कैसे किया जा सकता है उसको हम आगे इस वीडियो में चर्चा करेंगे। देखिए, सबसे पहली बात, इस पूरे वीडियो में सबसे पहले मैंने आप लोगों के लिए जो एग्जाम में क्वेश्चंस का वेटेज रहता है सब्जेक्ट वाइज वो डिस्कस हम करेंगे, फिर उसके बाद मैं आपके साथ प्लान डिस्कस करूंगा। तो चलिए बात करते हैं कि क्वेश्चंस की सब्जेक्ट वाइज वेटेज जो है लास्ट टाइम के पेपर में क्या रही थी, और ज-, ऐसा जरूरी तो नहीं है कि लास्ट ईयर का पैटर्न ही फॉलो किया जाएगा, डेफिनेटली कुछ क्वेश्चंस ऊपर नीचे हो सकते हैं, वेटेज आप आगे पीछे हो सकती है, बट जनरली एक आपको आइडिया होना चाहिए कि किस सब्जेक्ट से कितना जो है कंटेंट जो है वो पूछा जाता है। चलिए बात करते हैं सिविल लॉ 1 के एग्जाम की। तो सिविल लॉ 1 का जो आपका पेपर है that will be of 100 marks. अब 100 मार्क्स का ये आपका पेपर होगा, लेकिन लगभग आपको सिविल लॉ 1 के पेपर में they will be giving you 21 to 22 questions, 21 से 22 सवाल आपको मिलेंगे। अब आपके जहन में एक सवाल आएगा कि अगर आपने प्रीवियस ईयर पेपर्स नहीं देखे हैं तो सर ये 21-22 सवाल कैसे, अ, पूछ लेंगे 100 नंबर के पेपर में। तो generally what they will be doing, आपको 3 नंबर, 4 नंबर, 6 नंबर ऐसे ऐसे, अ, मार्क्स के साथ आपको जो है क्वेश्चंस पूछे जाएंगे और उसी का आंसर आपको लिखना है। नाउ जैसे सीपीसी है तो 100 में से 20 नंबर का जो वेटेज है वो हमारे सीपीसी का रहा था लास्ट समय, तो इस बार भी आप मान सकते हैं कि सीपीसी आपके लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट हमेशा ही रहता है। और इस बार भी 2024 का जो हमारा आरजेएस का मेंस का एग्जाम होने वाला है उसमें भी कहीं ना कहीं सीपीसी एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगा। तो आप सीपीसी को लेके अपनी तैयारी जो है वो बिल्कुल सटीक करिएगा। सीपीसी में छोटी-छोटी चीजें पूछी जा सकती हैं, अप्लाइड चीजें पूछी जा सकती हैं, जैसे इस बार प्रीलिम्स में आपका हल्का फुल्का अप्लाइड रहा है तो उसी तरह से मेंस में भी ये संभावना हो सकती है कि आपको अप्लाइड क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। तो दोनों तरीके से इस बार तैयारी करनी है। राजस्थान के जितने भी कैंडिडेट्स हैं, मेरा उनसे स्पेसिफिकली यह आग्रह रहेगा कि आप लोग केवल डायरेक्ट सवाल ना करें, डायरेक्ट तो करने ही करने हैं, देखो डायरेक्ट से समस्या नहीं है, लेकिन अगर अप्लाइड सवाल आ जाएगा तब आप क्या करोगे, तो अप्लाइड क्वेश्चंस को लेके भी आपको खास ध्यान रखना है। नंबर 2, जैसे आपका जो कॉन्ट्रैक्ट एक्ट है, अब कॉन्ट्रैक्ट एक्ट की वेटेज लास्ट टाइम जो थी वो 7-8 नंबर के आसपास जो थी वो रही थी, तो इस बार भी लगभग वैसा ही रहने वाला है। कॉन्स्टिट्यूशन का वेटेज 10 मार्क्स का था, तो 10% क्वेश्चंस जो है वो संविधान से पूछे जा रहे हैं। So you must be very much particular about the concepts of constitution. जैसे लास्ट ईयर्स में जो सवाल पूछे गए कॉन्स्टिट्यूशन से, उसमें आपका बिल से रिलेटेड सवाल हो सकते हैं, अमेंडमेंट प्रोसीजर से रिलेटेड सवाल हो सकते हैं, आपका fundamental rights, duties, directive principles of state policy से रिलेटेड सवाल हो सकते हैं, स्टेट आर्टिकल 12 के अंदर जो है उससे रिलेटेड सवाल हो सकते हैं। सिमिलरली अलग-अलग प्रोविजंस को इंटरलिंक कैसे करना है ये सवाल हो सकते हैं। डॉक्ट्राइन्स आपसे पूछी जा सकती है, जैसे doctrine of pith and substance है, डॉक्ट्राइन ऑफ कलरेबल लेजिस्लेशन है, डॉक्ट्राइन ऑफ प्लेजर है। तो ऐसे ऐसे सवाल आपसे पूछे जा सकते हैं। सो, ऐसे ऐसे सवाल आपसे पूछे जा सकते हैं। तो इन सारे ही जो टॉपिक्स हमारे हैं हमारे संविधान के, उन सारी चीजों पे अच्छे से आपने पढ़ना है। जैसे जुडिशियल रिव्यू, जुडिशियल एक्टिविज्म, ये चीजें पूछी जा सकती हैं। बेसिक स्ट्रक्चर की डॉक्ट्राइन आपसे पूछी जा सकती है। पूरा प्रोसेस आपको इमरजेंसी से रिलेटेड जो है, financial emergency, national emergency, state emergency, ये सब आपने अच्छे से पढ़ना है। Now the next thing is Indian Evidence Act. तो अभी तो क्योंकि आप लोग पुराने कानून के हिसाब से ही पढ़ोगे, आपका जो पेपर होगा वो इंडियन एविडेंस एक्ट के हिसाब से ही रहेगा। तो भारतीय साक्ष्य अधिनियम के भी 10% की वेटेज रही है लास्ट टाइम, तो आपको इसके ऊपर भी खास ध्यान रखना। और एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि जब आप एविडेंस करेंगे, एविडेंस एक्ट आप पढ़ोगे, तो आपको ये ध्यान में रखना है कि एविडेंस सिविल में भी पूछा जाता है और क्रिमिनल लॉ में भी पूछा जाता है। तो एविडेंस को बहुत अच्छे से पढ़ना है, बहुत अच्छे से पढ़ना है। छोटे-छोटे टॉपिक्स आप पूछे जा सकते हैं। राजस्थान का एक पैटर्न मैंने गंभीरता के साथ जब मैं पेपर को एनालाइज कर रहा था तो मैंने एक चीज फाइंड आउट करी कि अच्छा ये जरूरी नहीं है कि आपसे बिल्कुल ऐसा एरिया पूछेंगे जो बहुत ज्यादा प्रैक्टिकल यूसेज में है, जैसे dying declaration, discovery statement, admission है, या कंडक्ट है, मोटिव है, रेस जेस्टे का प्रिंसिपल है। जरूरी नहीं आपसे ये पूछेंगे, आपसे ऑफ बीट चीजें भी पूछी जा सकती है, जैसे सेक्शन 33 से रिलेटेड कुछ पूछ लिया, जैसे आपसे कोई ऐसा एरिया पूछा है जो बहुत ज्यादा आप जो है ध्यान नहीं देते हो, तो इन चीजों का आपको खास ध्यान रखना है कि एविडेंस जब आप पढ़ोगे तो बेरेक्ट और साथ में आपने जहां से भी पढ़ाई की है वहां के नोट्स आपने अच्छे से पढ़े होने चाहिए। इसके बाद आपका लिमिटेशन एक्ट, लिमिटेशन एक्ट की वेटेज भी 9 नंबर की है। जनरल चीजें पूछी जा रही हैं, या तो टाइम कैलकुलेशन से रिलेटेड पूछे चीजें पूछेंगे, या फिर आपको डिसेबिलिटी से रिलेटेड जैसे सेक्शन 6, 7, 8 के अंदर जो प्रोसेस है वो पूछ सकते हैं, कॉन्डोनेशन ऑफ डिले का एरिया पूछ सकते हैं, सफिशिएंट कॉज पूछ सकते हैं सेक्शन 5 के अंदर, तो इसका आपको ध्यान रखना है। Next one is specific relief act, 6 to 7 marks की वेटेज जो है वो स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट की रहती है। अब 6 से 7 नंबर के अंदर जब हम स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट आपसे पूछेंगे तो इसमें क्या-क्या चीजें पूछी जा सकती हैं। So you have to see one thing कि स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट के अंदर अच्छा कुछ एक ऐसे इंपॉर्टेंट प्रिंसिपल्स हैं जिनको आप बहुत अच्छे से अगर नहीं जानते हैं तो आपके नंबर कम आएंगे, जैसे सेक्शन नंबर 5, सेक्शन नंबर 6। अच्छा, इन प्रोविजंस को कैसे आप लिमिटेशन एक्ट के साथ जोड़ोगे, लिमिटेशन एक्ट और स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट और सीपीसी को कैसे कोरिलेट आप करके देते हो, यहां से बहुत सारी चीजें हैं। देखो जो भी टॉपर होगा, जो भी आरजेएस को पास करेगा, जो भी फाइनली जज बनेगा, उस व्यक्ति के सारे कॉन्सेप्ट क्लियर होंगे। इस चीज का आपको ध्यान रखना है, तो आपको भी तैयारी वैसे ही करनी है। अगला जो आपका सब्जेक्ट है that is the transfer of property act. TPA से भी एट टू नाइन मार्क्स के सवाल आपसे पूछे जा सकते हैं, तो आठ से नौ नंबर में क्या पूछेंगे? They might be asking you, अच्छा, एलियनेशन को लेके क्या प्रिंसिपल्स हैं, सेक्शन नंबर टेन के अंदर क्या रिस्ट्रेन लगाया जा सकता है, क्या नहीं लगाया जा सकता, ये पूछा जाएगा। सेक्शन नंबर थर्टीन, फोर्टीन जो बहुत एक आम सवाल है, unborn person, rule against perpetuity, तो ये सारी ही चीजें आपने अच्छे से पढ़नी है। मैं जो कह रहा हूं वो सिर्फ एक इलस्ट्रेटिव है, आपको हर चीज का ध्यान रखना है। Next one is rent control act जो है आपका राजस्थान का, उससे एक ही सवाल आया था और इस बार भी संभावना यही है कि या तो दो सवाल दो दो नंबर के आ सकते हैं या एक सवाल चार नंबर या पांच नंबर का पूछा जा सकता है, तो इसके ऊपर आपने काम करना है। जनरली जितने भी हमारे माइनर लॉज होते हैं, जैसे रेंट एक्ट है, तो आपको माइनर लॉज में खास बस एक ही ध्यान रखना है कि बेरेक्ट बेसिस ही, बेरेक्ट बेस्ड ही सवाल आपसे पूछा जाएगा। इसके बाद आपका इंटरप्रिटेशन ऑफ स्टैट्यूट्स, एक सवाल आपसे इंटरप्रिटेशन ऑफ स्टैट्यूट्स को लेके पूछा गया। अ, इससे रूल्स पूछे जा सकते हैं कि गोल्डन रूल ऑफ इंटरप्रिटेशन क्या है, मिसचिफ रूल क्या है, हेडन प्रिंसिपल क्या है, तो उनका आपने थोड़ा ध्यान रखना है। लास्ट में जो आपका एक सवाल रहेगा दैट इज ऑर्डर राइटिंग या फिर जजमेंट राइटिंग। ये सबसे महत्वपूर्ण है क्योंकि आपको दो ऑर्डर राइटिंग या जजमेंट राइटिंग जो है वो पूछी जा सकती है, या एक ऑर्डर एक जजमेंट लिखने को दिया जा सकता है। दो दिए जाएंगे तो दस-दस नंबर का एक सवाल रहेगा, तो आपकी टोटल इवैल्यूएशन बीस नंबर के हिसाब से की जाएगी, तो ट्वेंटी मार्क्स की आपकी ऑर्डर राइटिंग और जजमेंट राइटिंग है। तो आपको ऑर्डर राइटिंग अगर आपने नहीं पढ़ा, या फिर आप अगर ऐसी स्टेट से आते हैं जहां पे ऑर्डर राइटिंग या जजमेंट राइटिंग एग्जाम में नहीं आता है, या आपने इन चीजों की प्रैक्टिस नहीं की है, तो अभी से आपको जो है ऑर्डर राइटिंग या जजमेंट राइटिंग करना है। आगे वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि जजमेंट राइटिंग या ऑर्डर राइटिंग आप कैसे कर सकते हैं, कैसे इसकी प्रैक्टिस की जा सकती है। Now coming to the next point कि अब हम क्रिमिनल लॉ के ऊपर बात करेंगे। देखिए क्रिमिनल लॉ के लिए, अ, जो जनरली इवैल्यूएशन देखा जा रहा है तो सीआरपीसी और आपका आईपीसी, इन दोनों से लगभग, लगभग तीस परसेंट एरिया पूछा जा रहा है। सौ नंबर में से तीस नंबर के आसपास के सवाल आपके सीआरपीसी और आईपीसी से आएंगे। अब आईपीसी और सीआरपीसी से definitely they might be asking you, uh, certain prepositions, they might be asking you a case law, uh, based question, they might be giving you the direct question, they might be asking you private defence, जैसे इस बार प्रीलिम्स में आपसे अप्लाइड सवाल पूछे जा रहे हैं, सो ऐसे ही चीजें आपसे मेंस में भी पूछी जा सकती हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है। तो आपका एग्जीक्यूशन प्रोसेस कितना स्ट्रांग है ये आपको सुनिश्चित करना है। इसके साथ साथ आपका एविडेंस एक्ट, जैसे मैंने पहले ही आपको बताया, तो वो सिविल में भी आता है, क्रिमिनल में भी आता है, तो आपके नौ नंबर के सवाल लगभग जो थे लास्ट टाइम आठ नौ नंबर के सवाल वो एविडेंस एक्ट से भी पूछे गए हैं। तो आप अगर देखेंगे तो इन तीन सब्जेक्ट्स का ही वेटेज लगभग अठतीस से चालीस नंबर के आसपास रहेगा, अठतीस से चालीस, तो ये नंबर कम नहीं है। इसके बाद आप देखोगे जैसे जुवेनाइल जस्टिस एक्ट बहुत इंपॉर्टेंट है। अच्छा, इस सब्जेक्ट को आपको खास ध्यान रखना है जुवेनाइल जस्टिस एक्ट को। कारण उसका ये है कि जुवेनाइल जस्टिस एक्ट एक तो है बहुत लेंदी, फिर अच्छा उसमें से सवाल अलग-अलग तरीके से पूछे जा सकते हैं, सो आपको हर चीज का खास ध्यान रखना पड़ेगा।
ठीक है, आपको हर चीज का खास ध्यान रखना पड़ेगा, खासकर से जेजे एक्ट का, क्योंकि जेजे एक्ट लेंदी लॉ है तो आपसे अलग-अलग तरीके से सवाल पूछे जा सकते हैं। जनरल आइडिया जो है वो आप प्रीवियस ईयर पेपर से ले सकते हो कि अच्छा कैसे कैसे सवाल पूछे गए थे, तो उसी एम्बिट में आपको जो है अपनी तैयारी थोड़ी सी रखनी पड़ेगी। अगला जो आपका नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट का जो, अ, दायरा रहेगा, जनरली जो प्रोविजंस है 138 से लेके 143 तक के आसपास जो है वो ज्यादा पूछे जाते हैं। 6 नंबर के सवाल, जैसे 3-3 नंबर के 2 सवाल आपसे पूछे गए थे। इसके बाद पॉक्सो एक सवाल आपको 4 नंबर का आया था, तो इस बार भी लगभग संभावना ऐसी है क्योंकि छोटा कानून है तो छोटे कानून में से इवैल्यूएशन जो है, जो, जो वेटेज जो है सब्जेक्ट की वो उतनी ही कम रहेगी। उसी तरह से domestic violence act, prevention of sexual harassment act, ये सारे सब्जेक्ट्स आपके जो हैं लगभग 10 से 12 नंबर की वेटेज या 15 नंबर की वेटेज हम कह सकते हैं, 10 से 15 नंबर की वेटेज ये रखते हैं। इसके बाद आपके पास अगला जो सब्जेक्ट आता है that is the probation of offenders act. तो probation of offenders act again एक छोटा लॉ है, 4 नंबर का सवाल लास्ट टाइम आया था, इस बार भी लगभग आप अनुमान लगाइए कि ऐसा ही रहेगा। और इसके बाद indecent representations of women's act जो है, इसमें से भी लास्ट टाइम एक ही सवाल आया था। अब आप एक चीज का अगर ध्यान रखें, if you, if you figure out one thing, तो इन सारे सब्जेक्ट्स में से ये जो सब्जेक्ट है आपके POCSO, sexual harassment, domestic violence और आपका indecent representation of women act, इन कानूनों में से या प्रोबेशन ऑफ ऑफेंडर्स एक्ट भी वन, इन लॉज में से आपका जो जनरली सवाल का दायरा है वो एक या दो सवाल, एक या दो सवाल आपसे पूछे जाएंगे। डायरेक्ट बेस्ड सवाल हैं, डायरेक्ट बेस्ड क्वेश्चंस हैं, तो आंसर भी लगभग वैसा ही रहेगा, बस आपकी आंसर की फ्रेमिंग कैसी है, क्या आपने लिखा है, जजमेंट सपोर्टेड है या नहीं, इन चीजों के ऊपर आपकी वैल्यूएशन जो है वो डिपेंड करती है। तो ये इस चीज का खास ध्यान रखना है। और लास्ट में अगेन फिर क्रिमिनल लॉ में भी आपको जजमेंट राइटिंग या चार्ज राइटिंग का एक सवाल आएगा। तो जजमेंट कैसे बनता है क्रिमिनल केसेस में खासकर, उसके लिए इंपॉर्टेंट है कि आप एविडेंसेस को अप्रिशिएट करना कितना अच्छे से जानते हैं। तो अगर आपको एविडेंसेस अप्रिशिएट करने में प्रॉब्लम है, आपका एविडेंस के ऊपर कमांड नहीं है या कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर के ऊपर आपका कमांड नहीं है, तो फिर यहां पे परेशानी आएगी। तो आपका अगर सीआरपीसी और एविडेंस और आईपीसी स्ट्रांग है तो चार्ज और जजमेंट राइटिंग आप बहुत अच्छे से कर लोगे। जैसे सिविल लॉ में अगर आपका सीपीसी और एविडेंस अच्छा है तो आपका जो ऑर्डर राइटिंग है या जजमेंट राइटिंग है वो अच्छा हो सकता है। उसी तरीके से सीआरपीसी, आईपीसी और अगर आपका एविडेंस अच्छा है तो क्रिमिनल वाला जो आपका जजमेंट या चार्ज आएगा, चार्ज राइटिंग, ये आपका अच्छा हो सकता है। तो ये पूरा इवैल्यूएशन है। 100 नंबर का आपका पेपर होगा, 100 नंबर में से आपको ऐसा तो है नहीं कि मिनिमम स्कोर करना है, आपको जाना है मैक्सिमम तक। मैक्सिमम के लिए जितना आप अच्छे से अटेम्प्ट करेंगे, देखो रूल क्या होता है कि जब, अ, आपको यह समझना हो कि अच्छा आप टॉपर कैसे बन सकते हैं, तो टॉपर बनने के लिए आपको यह नहीं देखना है कि अच्छा मेरे मिनिमम नंबर आ रहे हैं, कि सर मेरे 50 आ रहे हैं, 55 आ रहे हैं, 60 आ रहे हैं, नहीं, ये आपका क्राइटेरिया गलत होगा। आपको मैक्सिमम मैक्सिमम अचीव करने की कोशिश करनी चाहिए। अब 100 में से 100 में से पैंसठ, सत्तर अगर आ सकते हैं, अगर एग्जामिनर दे रहा है तो आपका ये रैंक जो है, ये रेशो जो है, ये आना चाहिए। अगर पैंसठ, सत्तर आप ले आओगे तो आपको इंटरव्यू में बैठने से कोई नहीं रोक सकता, इस चीज का आपको ध्यान रखना है। इसके बाद, इसके बाद अच्छा, अभी, अ, इस पूरे पैटर्न को जैसे आपने समझा है तो मैं आपको यहीं पे बता देता हूं। ये हमारे इंस्टीट्यूट का नंबर है, that is double eight nine four one seven six seven three six. तो इस नंबर पे आप लोग कॉल करके अगर आपको आंसर राइटिंग्स चाहिए होंगी, अ, या कैसे आंसर राइटिंग करनी है उसका इवैल्यूएशन करवाना है तो आप इस नंबर पे संपर्क करके टीम से बात कर सकते हैं। वो आपको बताएंगे कि पूरा आंसर राइटिंग कोर्स का क्या पूरा प्रोसेस रहने वाला है। Now coming to the next point कि हिंदी और इंग्लिश में सर क्या आएगा, तो हिंदी में आपको तीन एसे आते हैं, मतलब आपको ऑप्शंस दिया जाएगा डेफिनेटली, लेकिन तीन ऐसे आपको आएंगे और आपका 50 नंबर का जो निबंध का जो एरिया है वो रहेगा। सिमिलरली इंग्लिश के लिए भी आपको जो है ऑप्शंस दिए जाएंगे, एक दो तीन ऐसे आपको लिखने होते हैं अलग-अलग टॉपिक्स पे, तो वो सेम ऐसा इंग्लिश में 50 नंबर का पेपर आपका रहने वाला है। तो ये तो हो गई बात आपके क्वांटम ऑफ क्वेश्चंस की, वेटेज क्या रहेगा सवालों का। अब आपको ये आइडिया हो चुका होगा कि अच्छा मेजर सब्जेक्ट्स कितना आना है, माइनर से कितना आना है, मेजर में कॉन्सेप्ट्स क्लियर होने चाहिए, माइनर में बेयर एक्ट अच्छे से आना चाहिए। अगर ये चीजें आपकी क्लियर हैं, अगर Rajasthan Judicial Services के लिए मेजर लॉ बहुत अच्छे से आपने कर लिया है, कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी आपकी बहुत अच्छी है और माइनर लॉ पे बेयर एक्ट पे आपकी कमांड बहुत अच्छी है, तो आपका सिलेक्शन कोई नहीं रोक सकता। अगली बात पे आते हैं कि अब जो है ये 50 डेज का एक शेड्यूल हमने बनाया है, 50 डेज का शेड्यूल। इस 50 डेज के शेड्यूल में हम आपको ये गाइड कर सकते हैं कि अच्छा आप क्या-क्या सब्जेक्ट कैसे पढ़ें, कैसे उसकी रिवीजन्स चलती रहेंगी और कैसे आप जो है मेंस अच्छा अटेम्प्ट कर पाएंगे, इसका आपको खास ध्यान रखना है। देखो एक रूल होता है, जब भी आप मेंस में बैठते हैं तो मेंस में जाने से पहले कम से कम, कम से कम प्रीलिम्स के बाद और मेंस से पहले कम से कम आप अपने नोट्स या जो भी आपने सिनॉप्सिस बनाए हैं या जो भी आपकी क्लास की कॉपीज होंगी उसको कम से कम 3-4 बार आपने रिवाइज किया होना चाहिए और मेंटल रिवीजन आपका बहुत ज्यादा स्ट्रांग होना चाहिए। Mental revision, but what it means by mental revision, that suppose you are reading any topic of the any particular law, आप किसी भी कानून का कोई टॉपिक पढ़ रहे हैं, अब आपको पता है कि अच्छा इस कानून के अंदर ये चीज हमने पढ़ी थी। सपोज आप सीपीसी का रेस जुडिकाटा रिवाइज करें तो आप रेस जुडिकाटा को बिना किताब में, बिना बेयर एक्ट में, बिना अपनी कॉपी पे देखे एक बार रिवाइज करो, बिना देखे रिवाइज करो कि अच्छा रेस जुडिकाटा में क्या है, क्या उसके एलिमेंट्स हैं, क्या एक्सप्लेनेशन है, एक्सप्लेनेशन कब अप्लाई होती है, कंस्ट्रक्टिव रेस जुडिकाटा क्या है, कौन-कौन से केसेस उसमें हैं। अगर वो सारी चीजें आपके जहन में हैं, अगर वो सारी चीजें आपके जहन में हैं तो आपको इसका मतलब बहुत अच्छे से तैयारी आप कर पाओगे। तो इसके साथ साथ आप देखेंगे कि हम क्या शेड्यूल बना सकते हैं। तो आज तो 27 तारीख हो ही चुकी है, तो 27 के बाद अगला जो कल का दिन है that is twenty eighth of June. तो आप जो है सीपीसी से पढ़ना शुरू कर सकते हैं। सीपीसी क्योंकि सबसे ज्यादा वेटेज वाला सवाल, आ, सबसे ज्यादा वेटेज वाला सब्जेक्ट है, तो आप सीपीसी को कम से कम 5 से 6 दिन लगाओ।
क्योंकि शॉर्टकट नहीं अपनाना है, जहां पे शॉर्टकट लगाना है वो हमारे माइनर लॉज हो सकते हैं, बड़े सब्जेक्ट में शॉर्टकट नहीं हो सकता। तो 28 जून से लेके 4 जुलाई तक आप अपना सीपीसी करो और रेगुलर बेसिस पे आप अपने हिंदी के एसे करना शुरू कर दो। अच्छा, सवाल उठता है कि सर हिंदी के एसे कहां से करें? तो हिंदी के एसे के लिए कोई भी आप अच्छी सी किताब ले लें, जैसे, अ, जो भी मार्केट में अच्छी किताबें आती हैं, अरिहंत की निबंधमाला आती है या अदरवाइज आप उसको रिकम-, मैं उसको रिकमेंड करता हूं, आप वो ले सकते हैं, वहां से आप अपने एसे तैयार कीजिए। अ, एसे में एक आपको सोशल एसे आ जाएगा या लीगल चीज पे आ सकता है या एक जर्नल चीज पे आ सकता है, तो वो आपको ध्यान में रखना है। उसके बाद आप अपना एविडेंस एक्ट करना शुरू करें, क्योंकि एविडेंस आपको पता है कि सिविल और क्रिमिनल दोनों में आएगा। You have to proceed accordingly. Evidence के लिए भी आप कम से कम अपने 4-5 दिन आराम से लगाइए। एविडेंस एक्ट के लिए भी 4-5 दिन जो है वो आराम से लगाइए। तो 5 जुलाई को शुरू कीजिए, 9 जुलाई तक आप आराम से इसको जो है वो अच्छे से कर सकते हैं। इसके साथ साथ जब आप एविडेंस कर लेंगे और सीपीसी भी आपका हो चुका होगा, तो अब आप जो है जजमेंट राइटिंग की तरफ जा सकते हैं। इसको किए बिना जजमेंट राइटिंग करना संभव ही नहीं है सर, संभव ही नहीं है। तो आपको जजमेंट राइटिंग करने का काम जो है जुलाई महीने में शुरू कर देना है। लगभग 9-10 जुलाई के आसपास ये काम आपका हो जाएगा, क्योंकि एविडेंस भी हो गया, सीपीसी भी हो गया। अब इसके बाद आप कर लीजिए संविधान, ठीक है, कॉन्स्टिट्यूशन पे आ जाओ। कॉन्स्टिट्यूशन, बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जो अदर स्टेट्स में जाते हैं, कॉन्स्टिट्यूशन वहां पे नहीं आता है, तो आप लोगों के लिए प्रॉब्लमेटिक होता है, इसलिए मैंने कॉन्स्टिट्यूशन के लिए भी आपको 4 से 5 दिन की बात कर रहा हूं। संविधान में वैसे 4-5 दिन सफिशिएंट है। आपको बेसिक डॉक्ट्राइंस पता होने चाहिए, रूल्स पता होने चाहिए, आर्टिकल्स पता होने चाहिए। तो अगर ये और बिल्स, पॉलिटी वाला जो एरिया है वो सब अगर आपको आता है, यू कैन डू इट, ठीक है। वेल, अब एक कॉन्स्टिट्यूशन की तैयारी की कैसे जाए, तो अच्छा कोई दुक्की आप ले सकते हैं, मार्केट में ए के जैन की दुक्की आती है या अदरवाइज वो आप ले सकते हैं। इसके बाद आपका, अ, जब आप कॉन्स्टिट्यूशन करेंगे तो उसके साथ साथ भी आप जो है रोज के हिंदी के एसे करना शुरू कर दो, क्योंकि हिंदी का एसे किसी भी टॉपिक पे आ जाता है। अच्छा, अब आप ऐसा बच्चे ऐसा कहते हैं कि सर कोई टॉपिक बता दो कि कौन से टॉपिक। देखो ऐसा है कि मैं अगर आपको टॉपिक बता दूं और उसी में से आ जाए तो फिर तो बात ही क्या है, है ना, फिर तो बात ही क्या है। तो ऐसा होता है कि आपका बेसिकली थॉट प्रोसेस ओपन होना चाहिए। आप अगर खुले दिमाग से चीजों को समझते हैं, आपके पास कंटेंट है, नॉलेज है, तो ऐसे किसी भी सब टॉपिक पे आ जाए, निबंध किसी भी विषय पे आ जाए, आपको समस्या नहीं आएगी। लेकिन अगर आपने पढ़ा ही नहीं, आपको कुछ पता ही नहीं है, तो आप लिखोगे कैसे? अब मान लीजिए कि आपको निबंध आ गया कि, अ, अगर मैं देश का प्रधानमंत्री होता या अगर मैं देश का रक्षा मंत्री होता। अब अगर आपने ऐसी मिलती जुलते इश्यूज पे चीजें पढ़ी हैं तो आप लिख पाओगे, लेकिन अगर आपने पढ़ा ही नहीं तो फिर क्या लिखोगे, ठीक है। तो उसके बाद आपका जो है अगला सब्जेक्ट रहेगा 15 और 16 तारीख को आप स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट कर सकते हैं।
पंद्रह और सोलह तारीख को। पंद्रह सोलह तारीख को जब आप स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट करोगे, दो दिन सफिशिएंट है, साथ के साथ सीपीसी का रिवीजन डाल दो। सीपीसी का रिवीजन कि जैसे मॉर्निंग में पांच छह घंटे मेरे ख्याल से सफिशिएंट होते हैं एसआरए करने के लिए, फाइव टू सिक्स आवर्स, तो पांच छह घंटे एसआरए किया, उसके बाद जो समय आपका बचता है उसमें आप सीपीसी का रिवीजन कर लो, क्योंकि सीपीसी जितना ज्यादा रिवाइज करो, क्योंकि बड़ा सब्जेक्ट है तो रिवीजन बार बार डालनी पड़ेगी। इसके बाद आप लिमिटेशन एक्ट करो सत्रह और अठारह तारीख को, और उसके साथ अपना संविधान रिवाइज कर लो, दो दिन रिवीजन भी हो गया और एक, एक सब्जेक्ट भी आपका हो गया। इसके साथ साथ फिर दोबारा से आंसर ऑर्डर राइटिंग या जजमेंट राइटिंग की तरफ एक बार आ जाओ सत्रह अठारह तारीख को। मतलब अपना टाइम ऐसे डिवाइड कीजिए कि आप मेन सब्जेक्ट भी कर लें, फिर रिवीजन वाला भी कर लें, और उसके बाद एक दो घंटे निकाल के ऑर्डर राइटिंग या जजमेंट राइटिंग भी करें। इसके बाद जो है अगला आपका सब्जेक्ट आएगा जी कॉन्ट्रैक्ट एक्ट। कॉन्ट्रैक्ट एक्ट आप उन्नीस बीस इक्कीस तीन दिन बहुत ज्यादा पर्याप्त हैं कॉन्ट्रैक्ट करने के लिए। कॉन्ट्रैक्ट जब करोगे तो साथ में एविडेंस की रिवीजन डाल दो। इसके साथ साथ फिर इंग्लिश पे आप आना शुरू हो जाओ। अच्छा, जो बच्चे इंग्लिश में कमजोर हैं और हिंदी में ठीक है तो आप रिप्लेस कर सकते हो कि हिंदी के एसे की जगह आप इंग्लिश वाले एसे कर लो, तो ऐसा भी चल सकता है। कोई ऐसा हार्ड एंड फास्ट नहीं है कि यही आपको अडॉप्ट करना है। उसके बाद आप ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी एक्ट करना शुरू करो, टीपीए। टीपीए करने के लिए लगभग तीन चार दिन सफिशिएंट होते हैं अगर आपने अच्छे से पढ़ा है। नहीं पढ़ा है तो फिर आपको डेफिनेटली उसके ऊपर काम करना पड़ेगा। इसके बाद जब आप टीपीए करोगे तो टीपीए के साथ साथ अगेन इंग्लिश के एसेस पे अब आपने ज्यादा काम करना है, तो रोज के दो एसे आपको रोटेशन में डालना है। अच्छा, हिंदी और इंग्लिश रोटेशन में रोज डालो, हिंदी इंग्लिश हिंदी इंग्लिश ऐसे कर लो ताकि आपके एसे लगातार चलते जाएं। अच्छा, इसके बाद जो है आप लोग कर सकते हो रेंट एक्ट। रेंट एक्ट आप कर सकते हो। रेंट एक्ट जो है छोटा सा कानून है, बहुत बड़ा नहीं है, पच्चीस छब्बीस मैंने दो दिन रखे हैं। इसके साथ आपको जो भी स्पेयर टाइम मिलता है, जो सब्जेक्ट अभी आपका रिवाइज नहीं हुआ, जैसे लिमिटेशन है या स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट है, वो अगर आपका रिवाइज नहीं हुआ वो रिवाइज कर लो, साथ में एसे कर लो, ऑर्डर राइटिंग प्रैक्टिस कर लो, ठीक है। इसके बाद इंटरप्रिटेशन ऑफ स्टैट्यूट छोटा सा है, वैसे भी तीन नंबर का ही आना है, लेकिन पढ़ना तो पड़ेगा, छोड़ नहीं सकते। तो इंटरप्रिटेशन ऑफ स्टैट्यूट जब करोगे तो कॉन्ट्रैक्ट की रिवीजन डाल दो, फिर जो समय बचेगा उसमें जजमेंट राइटिंग कर सकते हो। तो ये पूरा एक स्केड्यूल, एक फुल प्रूफ मैकेनिज्म है कि आपको पता होना चाहिए कि ये पेपर पास कैसे हो सकता है। देखिए ये चीजें हम तजुर्बे से कह रहे हैं सर, क्योंकि बैक टू बैक बार-बार प्रीलिम्स और मेंस जब हम लोग खुद देखते थे और बार-बार मेरिट सिक्योर करते थे, तो ये हमारा एक अनुमान हो जाता था कि अच्छा ये तरीका हमारे लिए बेस्ट हो सकता है। तो ये स्ट्रेटेजी क्योंकि ट्राइड एंड टेस्टेड स्ट्रेटेजी है और ये पर्सनल स्ट्रेटेजी है, तो डेफिनेटली जिन लोगों के पास अपना कोई प्लान आप नहीं बना पा रहे हो, यू कैन फॉलो इट। और अगर कोई व्यक्ति अपना प्लान बना पा रहा है तो यू मे प्रोसीड अकॉर्डिंगली, उसमें कोई ऐसा हार्ड एंड फास्ट तो है नहीं कि मैंने बताया तो यही फॉलो करना है। इसके बाद जो है आप टीपीए करेंगे, टीपीए के साथ आपका ऐसे चलता जाएगा। अच्छा, ये सब हो गया तो इसका मतलब सिविल लॉ वन की तैयारी आपकी हंड्रेड परसेंट हो गई। सिविल लॉ हंड्रेड परसेंट हो गया, इसका मतलब देखिए कि आपने लगभग 27 जुलाई को एक महीने के अंदर अंदर पूरा सिविल लॉ वन आपने कर दिया, plus judgement writing, order writing और हिंदी इंग्लिश साथ में चल रहा है, ये बहुत अच्छी बात हो जाएगी। अच्छा, अगली बात आते हैं अब क्रिमिनल लॉ पे। तो क्रिमिनल लॉ जो है फिर आप 28 तारीख से शुरू कर दो। सीआरपीसी वैसे इसमें समय थोड़ा सा मैंने कम लिखा है, आ, लेकिन इसमें एक दो दिन आप आगे पीछे कर सकते हो, ठीक है। तो सीआरपीसी जो है वो आपका 28 जुलाई से 1 अगस्त के बीच में हो जाना चाहिए। तो 28, 29, 30, 31 और 1 तारीख, ठीक है। तो आपके पास है पांच छह दिन, आप कर सकते हैं। फिर साथ में आप जो है जब सीआरपीसी हो गया तो क्रिमिनल का चार्ज फ्रेमिंग आप करना शुरू कर सकते हैं, ठीक है। तो चार्ज फ्रेमिंग जो है वो आप बना पाओगे क्योंकि सीआरपीसी हो गया। फिर जजमेंट राइटिंग बाद में भी कर सकते हैं, उसमें कोई ऐसा हार्ड एंड फास्ट नहीं है, अगर आपको प्रैक्टिस है तो आप साथ में कर लो। फिर इसके बाद आप इंडियन पेनल कोड कर लो, 2 अगस्त से लेकर 5 अगस्त तक बहुत टाइम है, 4 दिन में आईपीसी बहुत अच्छे से हो जाएगा। साथ में चार्ज ऑर्डर कैसे बनाना है, जजमेंट कैसे बनाना है, ये और अच्छा हो जाएगा क्योंकि आईपीसी और सीआरपीसी दोनों हो गए, बहुत अच्छा हो जाएगा। इसके बाद आगे बात कर लो आप नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट की, क्योंकि नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट में से डेफिनेटली 7-8 नंबर के सवाल आ सकते हैं। तो एक दिन आप इसमें लगा दो क्योंकि बहुत ज्यादा पीरियड सेक्शंस तो है नहीं पढ़ने के लिए, तो एक दिन अच्छे से इसमें लगाओ and you must prepare for it. चलिए अगली बात करते हैं। देखिए इसके साथ साथ फिर क्योंकि एविडेंस आपने पहले ही किया है तो एविडेंस की रिवीजन यहां पे 7 अगस्त को डाल दी। एविडेंस रिवाइज करने के साथ साथ क्योंकि अगर आपके पास समय बचता है तो order writing, judgement writing, charge writing या आप साथ में कर सकते हैं, या सिविल का कुछ रिवीजन कर लो ऑर्डर राइटिंग का। फिर उसके बाद सेक्सुअल हरासमेंट का एक्ट कर लो। सेक्सुअल हरासमेंट आप 8 और 9 अगस्त को मैंने डाल दिया क्योंकि आपको साथ में आईपीसी भी रिवाइज करना है। फिर साथ के साथ आप इंग्लिश के एसे कर लो, 2 एसे रेगुलर बेसिस पे करना ही है। फिर उसके बाद जैसे आप पॉक्सो करोगे तो पॉक्सो के लिए भी अगेन 2 दिन सफिशिएंट है, तो नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट आप रिवाइज कर सकते हो। साथ के साथ हिंदी के एसे करो। हिंदी के एसे करने के साथ साथ अगले दिन आप जो है 10 और 11 तारीख को डीवी एक्ट कर लो। क्या है डीवी एक्ट में? 3-4 घंटे के अंदर डीवी एक्ट आपका पूरा हो जाता है, डोमेस्टिक वायलेंस, तो रिवीजन कर लो पॉश के साथ में सेक्सुअल हरासमेंट एक्ट की। फिर उसके बाद आप जो है चार्ज या जजमेंट राइटिंग जो भी समय आपके पास बच रहा है उसमें कीजिए। इसके बाद आपका probation of offenders act, probation of offenders act, तो इसके लिए अगेन आपको 2 दिन में दे रहा हूं, 2 दिन में आप ये करो, पॉक्सो की रिवीजन साथ में डाल दो। इसके बाद अगेन साथ में जो समय बचता है जजमेंट राइटिंग, ऑर्डर राइटिंग ये करो, चार्ज राइटिंग करो। फिर जुवेनाइल जस्टिस एक्ट जैसे मैंने कहा इंपॉर्टेंट है। अब इस समय के आसपास आपका पेपर भी कहीं ना कहीं नोटिफाई हो जाएगा 15 अगस्त के आसपास, और बहुत सारी चीजें क्लियर भी हो जाएंगी। तो जितने भी लोग तैयारी कर रहे होंगे जुवेनाइल जस्टिस एक्ट को खास ध्यान रखना है। मैंने 3 दिन आपको लिए हैं, 13, 14, 15 तारीख। 15 अगस्त को आप जुवेनाइल जस्टिस करो। इसके बाद इंडिसेंट रिप्रेजेंटेशन का जो हमारा कानून है 16 अगस्त को आप उसको कीजिए। आईपीसी की रिवीजन साथ में डाल दो, ठीक है। बीच में सीआरपीसी किस दिन यहाँ पे लिखा नहीं है, लेकिन बीच में किस दिन आप सीआरपीसी का रिवीजन डाल सकते हैं। जैसे सपोज आपने आ, जैसे डीवी एक्ट किया है तो डीवी एक्ट के साथ पॉश रिवीजन करने में अगर समय आपका बच गया तो आप सीआरपीसी रिवाइज कर लो। So that thing is manageable. और यही सारा प्रोसेस जो है सो, सो यही सारा प्रोसेस जो है, यही सारा प्रोसेस जो है, ये अगर आप फॉलो करोगे तो 50 दिन के अंदर अंदर आपकी बहुत अच्छे से तैयारी हो जाएगी। 50 दिन के अंदर गारंटी देके कह रहा हूं, अगर इस शेड्यूल को आप फॉलो करोगे, आप कहोगे कि आप खुद आके कहोगे कि सर आपका वीडियो देखा था और आपके वीडियो में जो आपने शेड्यूल बताया उसको फॉलो किया तो हमने डेफिनेटली तैयारी बहुत अच्छी कर ली है। अच्छा, इसके साथ साथ एक चीज बहुत इंपॉर्टेंट है कि अच्छा आपने पढ़ तो लिया, पढ़ लिया, सब कुछ पढ़ लिया, सारे सब्जेक्ट्स कर लिया, 18-19 सब्जेक्ट आपके बहुत अच्छे से हो गए, order writing, judgement writing, essay, Hindi, English सब कर लिया, लेकिन प्रैक्टिस, प्रैक्टिस किसने करनी है? तो प्रैक्टिस भी आप ही करोगे। तो बीच-बीच में टेस्ट पेपर्स देना शुरू करो। देखो सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट चीज होती है कि आपने टेस्ट पेपर्स कितने दिए, आपने अपनी आंसर राइटिंग स्किल चेक करी कि नहीं करी। अब आपको एक चीज मैं बहुत इंपॉर्टेंट बताने वाला हूं, ये चीज अगर किसी व्यक्ति ने खुद एग्जाम क्वालिफाई नहीं किए हैं तो उनके लिए बताना मुश्किल हो जाता है, लेकिन आप इस चीज को समझिएगा कि अगर आपने बहुत अच्छे से सारे सब्जेक्ट कर लिए, आपके हिसाब से आपने अच्छे कर लिए हैं, एग्जामिनर के हिसाब से क्या आपको, आपने तो टेस्ट नहीं करना है, आपको टेस्ट किसने करना है? एग्जामिनर ने। तो उसका मैं आपको तरीका बताता हूं कि आप ज्यादा से ज्यादा जितने भी बच्चे सेफ स्कोर में होंगे, जितने भी बच्चे जो है टेस्ट सीरीज, अ, में रहेंगे या मेंस का तैयारी कर रहे हैं और आपको पता है कि आपका रिजल्ट हो जाएगा, तो टेस्ट पेपर्स आप ज्यादा से ज्यादा लिखना शुरू करें। कहां से करें? You can join the test series of APLUSLAWACADEMY, हम लोगों से टेस्ट सीरीज ले लो, या कहीं और से अगर आप ज्वाइन कर रहे हो, किसी कोचिंग में पढ़ते हो वहां से कर लो, कोई इश्यू नहीं है, बट लिखना जरूर है। और एक चीज ध्यान रखना कि जहां से भी करवा रहे हो, क्या वो लोग आपकी इवैल्यूएशन कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। बहुत बार ऐसा होता है कि अच्छा आपको पेपर तो मिल गया, आपने लिख भी लिए, इवैल्यूएट हुआ ही नहीं। तो जब इवैल्यूएट ही नहीं होगा तो पता कैसे लगेगा गलती कहां कर रहे हैं। So that is very important, okay. So अगर इवैल्यूएशन ही नहीं होगा तो पता कैसे लगेगा गलती कहां हो रही है। तो इवैल्यूएशन करवाना जरूर है, और इवैल्यूएशन भी अच्छी जगह से हो तभी पता लगेगा, कि ऐसा ना हो कि सीधा कॉलेज वाली तरीके से आपको नंबर दे दिया और हो गया जी आपका, ऐसा नहीं। इवैल्यूएशन में बेसिकली जब हम लोग इवैल्यूएट करते हैं तो हम तीन चीजें बहुत इंपॉर्टेंट देखते हैं कि क्या बच्चे ने जो चीजें रिक्वायर्ड हैं आंसर में क्या वो लिखी हैं या नहीं, क्या रेलेवेंट चीज लिख रहा है या इररिलेवेंट चीज लिख रहा है, केस लॉ डाले हैं कि नहीं डाले हैं, अच्छा कौन सा केस डाला है, ऐसा तो नहीं कि कुछ भी उलझुल डाल दिया, तो रेलेवेंट केस होना चाहिए। फिर केस अपडेटेड है या नहीं है ये भी आपको देखना पड़ता है। तो इस तरीके से अगर इवैल्यूएशन किया जाए तो डेफिनेटली आपका निकलने का स्को-, जो, जो चांसेस है वो ज्यादा हो जाते हैं। दूसरी चीज, आप लैग कहां कर रहे हैं और इंप्रोवाइज कैसे कर सकते हैं, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। अच्छा, इंप्रोवाइजेशन के लिए आपको बताना बहुत ज्यादा जरूरी हो जाता है कि आपकी गलती कहां है और उस गलती से निजात कैसे पाई जाए। तो अगर गलतियों पे सुधार होगा तभी तो रिजल्ट निकलेगा ना। इतनी ज्यादा वैकेंसी है, बार-बार तो आएगी नहीं, तो जितने ज्यादा एफर्ट्स आप डालना चाहते हैं उतने ज्यादा एफर्ट्स डालें, बिकॉज आपको कोई नहीं रोक सकता अगर आप इस तरीके से तैयारी करेंगे। अगली बात, अब ये नंबर आपके सामने, अगेन मैं दोबारा से कह रहा हूं कि नंबर आप लोग लिख सकते हैं। अगर आपको टेस्ट सीरीज के लिए आना है, इवैल्यूएशन भी चाहिए, तो definitely you can join, we will tell you that what is the proper process for that. इसके साथ साथ अच्छा, इसके साथ साथ अगली बात जो है कि अब ये पूरा टेस्ट सीरीज का जो शेड्यूल है, वैसे मैंने जैसे आपको लास्ट वीडियो में भी बताया था जिसमें हमने कट ऑफ की बात की थी, तो हम 15 जुलाई के बाद आपके टेस्ट सीरीज ओपन कर देंगे। लगभग हम 20-25 टेस्ट के आसपास आपके लेंगे, जिसमें आपको ये पूरा आइडिया हो जाएगा कि क्या हमारी तैयारी सही पैटर्न पे है या नहीं, हमारे कितने कॉन्सेप्ट्स क्लियर हैं, डायरेक्ट सवाल, अप्लाइड सवाल को कैसे आंसर करना होता है, 3 नंबर के सवाल में कितना लिखना है, 4 नंबर के सवाल में कितना लिखना है, 6 नंबर के सवाल में कितना लिखना है, पूरा पेपर अटेम्प्ट हो रहा है कि नहीं हो रहा है। Everything is important, look everything is important. So you people can't wait for anything. If you are willing to join Rajasthan Judicial Services, you must have to prepare accordingly. And if you are not preparing accordingly, you are not going to be get, uh, your secured position. Okay, so you have to be on your toes till the time the mains exam is not get over. Be on the toes, prepare yourself. और अच्छा, एक चीज और मैं बता देता हूं जाते जाते कि अगर आपने किसी सब्जेक्ट को लेके, अच्छा आपकी प्रिपरेशन नहीं है, सपोज आपने कोई सब्जेक्ट है जो आपने नहीं पढ़ा हुआ या आपको अच्छे से नहीं आता और आपको लगता है कि अभी एक डेढ़ महीना मैं कहीं से कर लेता हूं, so you can join our recorded sessions as well. Complete sessions updated recorded रहते हैं, आप उसको सुन के अपने लेक्चर्स पूरे कर लो और आपको समझ में आ जाएगा कि तैयारी की कैसे जाती है और पूरा सब्जेक्ट आपका भी कवर हो सकता है। तो ये उसके लिए है जिसका कोई सब्जेक्ट अभी तक बहुत अच्छे से नहीं हुआ था लेकिन पेपर देने के लिए वो व्यक्ति रेडी है। तो इन चीजों का आपने खास ध्यान रखना है। बाकी अगर आपको वीडियो पसंद आया आप तो आप शेयर और लाइक जरूर कीजिएगा। और इसी के साथ साथ अगले वीडियो में हम बात करेंगे हमारे टेस्ट सीरीज के शेड्यूल को लेके, तो, अ, जितने नए लोग हैं वो चैनल जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और प्लीज लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.